Hello friends, welcome to recipes garden. Friends, आज हम बनाएंगे Mix Veg, जो बनाने में बहुत ही इजी है और झटपट बनकर रेडी हो जाती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। यहाँ मैंने लिया है cabbage, carrot, potato, capsicum, beans, tomato and onion. यहाँ हमें Cabbage को पतला पतला लंबाई में कट कर लेना है। Capsicum को अंदर से इसके सीड्स निकालकर इसको भी लंबाई में कट करना है। यहाँ मैंने आलू लिए हैं दो, आलू को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। आलू को हमें डायरेक्ट ऐसे नहीं रखना, इसके बाद हमें थोड़ा पानी डालकर रखना है। आलू को अगर हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो वो ब्लैक हो जाता है, इसलिए हमें हमेशा पानी डालकर रखना चाहिए। यहाँ मैंने एक प्याज ली है जिसको चॉप कर लिया है। यहाँ हमने मीडियम साइज़ की दो Carrot ली है, उसको भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। यहाँ हमने दो मीडियम साइज़ Tomato लिए हैं और इसको भी हमने चॉप कर लिया है। यहाँ मैंने Beans को अच्छे से धो लिया है और उसको भी पीसेस में कट कर लिया है। इसको आप अपने अकॉर्डिंग छोटा बड़ा कितना भी साइज़ में कट कर सकते हैं। यहाँ हमारी सारी सब्जियाँ कट कर रेडी हैं। अब हम इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन में हमें थोड़ा ऑयल लेना है, एक चम्मच। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाने के बाद हम उसमें ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा क्रैकल्स हो जाने के बाद अब हम इसमें Onion ऐड करेंगे। Onion थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। यहाँ मैंने हाफ चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। इसको हमें Onion के साथ अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब हमें यहाँ पर चॉप किया हुआ Cabbage ऐड करना है।
Cabbage को हमें अच्छे से प्याज में और जिंजर गार्लिक पेस्ट में मिक्स करके थोड़ा सा फ्राई करना है। यहाँ पर हमें गैस को हाई फ्लेम पर ही रखना है। अब इसके बाद हम बाकी की जो भी वेजिटेबल्स हमने कट किए हैं, Beans, carrot, potato, tomato, capsicum, ये ऐड कर लेना है। अब हम इसमें ड्राई पाउडर ऐड करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर half spoon red chilli powder लिया है, 1/4 spoon Termeric powder, half spoon coriander,
1/4 spoon garam masala powder।
और टेस्ट के अकॉर्डिंग हमें इसमें अब नमक ऐड कर देना है। यहाँ मैंने भुना हुआ ज़ीरा लिया है 1/4 टीस्पून। अब हमें इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। सारी सब्जियों को बहुत अच्छे से मिक्स करके हमें इसका लिड लगाकर रख देना है। आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। जो भी अगर इसमें से आपको कोई स्किप करनी है स्किप कर सकते हैं, और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी सब्ज़ी आपको पसंद आती है आप उसको Mix Veg में ऐड कर सकते हैं। अब इसको हम 10 मिनट्स के लिए मीडियम लो फ्लेम करके उसको पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए मुझे 10 मिनट्स हो चुके हैं, मेरी सब्ज़ी भी अभी पक चुकी है, लेकिन अभी पूरी तरीके से रेडी नहीं है। अभी मुझे इसको वापस से 5 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर रखना है। फिर से मुझे 5 मिनट्स हो चुके हैं और मेरी सब्ज़ी भी अब पूरी गल चुकी है। अब हमें इसको इस टाइम पर हाई फ्लेम करके सब्ज़ी को अच्छे से फ्राई कर लेना है, जिससे इसके अंदर जो भी मॉइस्चर है वो निकल जाए। अगर इसके अंदर मॉइस्चर रहेगा इस टाइम पे तो हमारी सब्ज़ी में अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, इसलिए हमें इसको हाई फ्लेम पर बहुत अच्छे से अपनी सब्ज़ी को फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आता है। अगर हम ऐसे ही छोड़ देंगे, गल तो चुकी है हमारी सब्ज़ी, लेकिन फिर उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता, इसलिए हमें इसको बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है जिससे इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाए।
मैंने अच्छे से इसको फ्राई कर लिया है। अब हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको लास्ट में फ्रेश हरे धनिया से गार्निश कर लेंगे। चलिए अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इस डिश को पूरी, राइस, पराठा, चपाती किसी के साथ खाएंगे, ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी, फुल ऑफ न्यूट्रिशन होती है, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।